Compressibility factor, compressibility factor, संपीड्यता गुणांक क्या होता है ये, है ना। तो इसमें लिखना, इसे जेड से प्रदर्शित करते हैं, है ना, इसे जेड से प्रदर्शित करते हैं तथा यह, है ना, तथा यह किसी भी गैस का, है ना, ये तथा यह किसी भी गैस का आदर्श व्यवहार से विचलन, है ना, किसी भी गैस का आदर्श व्यवहार से विचलन को प्रदर्शित करता है या नापता है, जो भी बोले। तो संपीड्यता गुणांक की मदद से हम लोग किसी भी वास्तविक गैस का, रियल लाइफ की तो सभी गैसें हमें पता है वास्तविक हैं, तो किसी भी वास्तविक गैस का हम आदर्श व्यवहार से विचलन को नापते हैं या प्रदर्शित करते हैं, जो भी बोलें। और है ना, इसे किस सूत्र से दिया जाता है बच्चों, पीवी बाय एनआरटी। तो Z इक्वल्स टू होता है आपका पीवी बाय एनआरटी, ये इसका सूत्र है। अब देखो इसी को मैं चाहूँ तो V upon N R T by P लिख सकता हूँ, P नीचे ले गया तो अब क्या होगा कि हमें तो दोनों तरफ V नजर आ रहा है, है ना, N R T by P भी V होता है, ऊपर भी V है, तो फिर ये कैसे, इसमें क्या लॉजिक होगा? इसका लॉजिक है बेटा ये भी V है, परंतु ये V तब होगा जब आपने गैस को आदर्श माना। ऊपर वाला V अभी हमें पता नहीं कि गैस आखिर आदर्श है भी कि नहीं, इसलिए अब ये जो V होंगे बच्चों ना, ऊपर वाले V को हम, ठीक है ना, molar volume of real gas बोलेंगे और नीचे वाले को मोलर वॉल्यूम ऑफ किसका, आइडियल गैस, ठीक है। तो इसलिए Z जो हो गया वो वास्तविक गैस के तथा आदर्श गैस के आयतन को, है ना, पहला बेसिक फॉर्मूला है Z equals to P V by N R T, but उसी को हम चाहें तो क्या कर सकते हैं, आयतन के पदों में भी व्यक्त कर सकते हैं। ऊपर वास्तविक गैस का आयतन, नीचे रियल गैस का आयतन, ठीक है जी। और चूंकि घनत्व क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, तो अगर मैं घनत्व के पदों में लिखना चाहूँ, ठीक है जी, केवल करेक्शन दो पदों में बच्चा, आयतन में और दाब में, मास में या मोलर मास में कोई परिवर्तन नहीं है। तो मैं अगर घनत्व के पदों में लिखूंगा तो ऊपर आ जाए, नीचे आ जाएगा किसका घनत्व, रियल गैस का, ऊपर आ जाएगा किसका घनत्व, आदर्श गैस का। तो इनमें से मैं कोई भी सूत्र चाहूँ तो प्रयोग कर सकता हूँ, किसको कैलकुलेट करने के लिए बच्चों, Z को कैलकुलेट करने के लिए। और ये अति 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 महत्वपूर्ण है, सीधी सीधी कॉन्सेप्ट आपको मैं बता दे रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्योंकि अगर वास्तविक गैस के ऊपर क्वेश्चन आने का अगर प्रगाढ़ चांस है तो वो प्रगाढ़ चांस हमेशा आपका संपीड्यता गुणांक Compressibility Factor के ऊपर ही होता है ना। अब Z के क्या क्या मान हो सकते हैं बच्चों, तो Z के दो मान हैं, देखो या तो Z इक्वल टू वन होगा या Z not equal to one, ठीक है। Z इक्वल टू वन होता है बच्चों किनके लिए, आदर्श गैस के लिए, ठीक है ना। Z not equal to one होता है रियल गैस के लिए, ठीक है। तो अगर Z इक्वल टू वन है तो हम क्या क्या बोल सकते हैं बेटा, PV equals to NRT, ठीक है ना, क्योंकि Z को वन रखा तो PV ही किसके बराबर हो गया, NRT। दूसरी कंडीशन बेटा आदर्श गैस है तो उसका A भी ज़ीरो, उसका B भी ज़ीरो, है ना। तीसरी शर्त नो लिक्विफिकेशन, मतलब आप इनका द्रवीकरण नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। और क्या पूछ सकता है, सब थ्योरेटिकल चीजें ही पूछेगा आपसे। और क्या पूछ सकता है, Z अगर वन है तो यह दाब तथा ताप से स्वतंत्र है, independent from pressure and temperature, independent from pressure and temperature. तो जो भी करना चाहें वो हम कर सकते हैं, ठीक है जी, ठीक। अब अगर Z not equal to one है तो पहला पॉइंट तो हमने बोल दिया रियल गैस हो गई, ठीक है ना। दूसरा हम चाहें तो क्या बोल सकते हैं, PV not equal to NRT, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट क्या बोल सकते हैं बेटा कि Z जो होगा डिपेंड करेगा, depends on pressure and temperature. Z जो है वो प्रेशर टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करेगा, मतलब Z का मान प्रेशर और टेम्परेचर से चेंज होगा। कैसे, हम उस पर आ रहे हैं, <clears throat> ठीक है। अब चूंकि Z not equal to one है तो दो शर्तें हो सकती, या तो Z वन से बड़ा या Z वन से छोटा, दो शर्तों में से कोई भी एक शर्त हमारी हो सकती थी ना। तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटी है बेटा, या तो Z लेस देन वन या फिर Z ग्रेटर देन वन। अगर Z लेस देन वन है मतलब क्या हो गया बच्चों, PV भी क्या हो गया, लेस देन NRT हो गया इस सूत्र से। मतलब वास्तविक गैस का जो आयतन होगा समान परिस्थितियों में, ठीक है ना, वो आदर्श गैस के आयतन से कम होगा। मतलब अगर मैंने एक निश्चित दाब तथा दाब पर, ठीक है ना, उस गैस को आदर्श माना तो उसका जो भी आयतन आएगा, जबकि वास्तव में तो वो वास्तविक गैस है, तो वास्तविक गैस का जो भी आयतन आएगा वो आदर्श गैस के आयतन से कम आएगा। और आयतन कम होने का मतलब क्या है बेटा, अणु पास पास आ रहे हैं। मतलब इस केस में हम बोल सकते हैं कि हमारा लगेगा कौन सा बल, आकर्षण बल, ठीक है। आप हिंदी में लिखते चलना, मैं तो अंग्रेजी में लिख दे रहा हूँ, बोल हिंदी में रहा हूँ। तो कौन सा फोर्स लगेगा बेटा, अट्रैक्टिव फोर्स। तभी तो अणु पास पास आएंगे और पास पास आएंगे तो आयतन क्या हो गया, पहले से कम हो गया, ठीक है। अब इसके अलावा क्या बच्चों, इसके अलावा इस तरह की गैस का इजी लिक्विफिकेशन, मतलब आसानी से मैं इस तरह की गैस को क्या कर सकता हूँ बेटा, द्रवीकृत कर सकता हूँ, ठीक है। आसानी से मैं इस तरह की गैस को द्रवीकृत कर सकता हूँ, ठीक है, ठीक। यहाँ पर क्या क्या बिंदु लिखेंगे, उल्टा हो जाएगा बेटा, PV NRT से बड़ा हो जाएगा, आदर्श गैस का आयतन अब कम होगा और वास्तविक गैस का उन्हीं कंडीशंस पर आयतन ज़्यादा होगा। आयतन बढ़ रहा है मतलब अणु उल्टे दूर दूर जा रहे हैं और अणु दूर दूर जा रहे हैं, तो अब यहाँ पर लगेगा कौन सा फोर्स आपका, रिपल्सिव फोर्स, ठीक है, यहाँ लगेगा कौन सा फोर्स आपका, रिपल्सिव फोर्स। और इजी लिक्विफिकेशन की जगह हम बोलेंगे इस तरह का गैस का लिक्विफिकेशन आसानी से नहीं होगा, इसका लिक्विफिकेशन डिफिकल्टी से होगा। ये तो जनरल बिंदु सभी के लिए वैलिड है बेटा, किसी भी वास्तविक गैस के लिए ना। अब अगर मैं आ जाऊं किसके ऊपर, अब अगर मैं आ जाऊं बेटा वंडरवाल गैस से अगर हम बात करें तो वंडरवाल गैस से z लेस देन वन आपका, चलो उनको मैं z एक साथ ही बता रहा हूँ, तो पहले हम इतने बिंदुओं को ध्यान रख लें कि क्या-क्या कंडीशन हो सकती थी ना, ठीक है। चलो।